तो दोस्तों आपने कल की वीडियो में देखा इन्वायरमेंट शब्द फ्रेंच भाषा से हमने पहला पार्ट स्टार्ट किया था, जो आपके एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग डिटेल से बता रहे हैं, एनसीईआरटी का पूरा निचोड़ बता रहे हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ मानव जाति के कारण पढ़ लिए, ठीक है, जैव विविधता का संरक्षण पढ़ लिया, ठीक है। तो आज हम जो बात करने वाले हैं यहाँ से हम पढ़ेंगे, कल हमने यहाँ तक का पढ़ लिया था, ठीक है। आज चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल Rockinginformation पर मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का। मैं विजय जायसवाल इन्वायरमेंट के पार्ट टू के साथ डिस्कस करते हैं। देखिए कल मैंने बताया था आपका 100 डेसिबल यानी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 100 डेसिबल की आवाज़ अधिक समय तक सुनना, आवाज़ अधिक समय तक सुनना मानव के लिए हानिकारक है, 100 डेसिबल से ज़्यादा। क्वेश्चन आ गया कि कौन सी आवाज़ मानव के लिए हानिकारक है, तो आपके 100 ऑप्शन दे दिया, 100 डेसिबल, 80 डेसिबल, ठीक है, न-, 90 डेसिबल या इनमें से कोई नहीं। तो आपका 100 डेसिबल से क्या अधिक क्या होती है, ए, मानव के हानिकारक होती है मानव के लिए, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट है सासाकोता पुरस्कार कब मिला था, तो यह पर्यावरण से संबंधित है आपका, ठीक है। फिर आपका स्पेस डिब्री, तो अंतरिक्ष में मानव जनित प्रदूषण है आपका, ठीक है। अगला वन यानी कि समवर्ती सूची का विषय है आपका, ठीक है। चलिए तो आज हम बात करने वाले हैं अगले टॉपिक में कि हाथी भारत का राष्ट्रीय विरासत जीव है। अब देखिए ऑप्शन में आ गया कि भारत का राष्ट्रीय विरासत जीव कौन सा है, हाथी है, घोड़ा है, चिंपाजी है, ठीक है, डॉल्फिन है, चार ऑप्शन दे दिया गया। तो भारत का राष्ट्रीय विरासत जीव आपका हाथी हो गया। विरासत यानी बड़ा, तो हाथी जीव सबसे बड़ा है, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका डॉल्फिन क्या है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन है, आपका डॉल्फिन है, घोषित किया गया, ठीक है। अब बात करेंगे रामसर समझौता। ये रामसर समझौता क्या है, 1971 में ईरान में नमभूमि संरक्षण के लिए किया गया था। रामसर समझौता किसके लिए, नवभूमि के लिए किया गया था 1971 में ईरान में, ठीक है। चलिए चिपको आंदोलन से क्वेश्चन एक आता ही आता है, तो चिपको आंदोलन 1973 यानी प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे, ठीक है, इसको भी आपको याद कर लेना है। एपिको आंदोलन दोस्तों, चिपको आंदोलन, एपिको आंदोलन, नर्मदा आंदोलन, जो भी आपके 4 5 6 आंदोलन है जिससे क्वेश्चन जरूर आता है 2 या 3 नंबर का, इसके लिए मैंने वीडियो डिटेल से बना रखा है, तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अपिको आंदोलन 1970 के दशक में प्रणेता कौन थे, पांडुरंग हेगड़े थे ये अपिक, अपिको आंदोलन के, ठीक है। अब बात करते हैं सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना कहाँ हुई थी, बिंदेश्वर पाठक ने।
सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना किसने की थी? बिंदेश्वर पाठक ने की थी, ठीक है। ह्यूमेलिन, ह्यूमेलिन क्या है? मानव जनित प्रदूषण को ह्यूमेनिल कहते हैं, ह्यूमेलिन, ठीक है। मानव जनित प्रदूषण यानी कि जो मानव से, जो हमारे और आपके द्वारा प्रदूषण उत्पन्न होता है उसे ह्यूमेलिन कहते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? सभी लोग जानते हैं, mptet के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। किस कौन से गैस का रिसाव हुआ था? Methyl isocyanide, M I C, methyl isocyanide का गैस का रिसाव हुआ था। ये आपके भोपाल गैस त्रासदी के नाम से जाना जाता है, जो आपके उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था और भोपाल में हुआ था, ठीक है। इसके अंश आज भी कुछ हैं, ठीक है। यानी अंश का मतलब ये है कि भोपाल गैस जो इसके त्रासदी से परिवार थे, फैमिली वाले थे, तो उनका जो है प्रकोप है आज भी है उन कुछ परिवारों में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एजेंट ऑरेंज क्या है? एक प्रकार का खरपतवार नाशी है। एजेंट ऑरेंज क्या है? एक प्रकार का खरपतवार नाशी है। एग मार्क क्या है? खाद्य उत्पादों के उनके गुणवत्ता के लिए एग मार्क हो। एग मार्क क्या होता है? खाद्य उत्पादों उनके गुणवत्ता के लिए उपयोग किया जाता है एग मार्क, ठीक है। एग मार्क लगा हो तो समझ लीजिए उनकी खाद की गुणवत्ता जांच की गई, यानी कि पौष्टिक आहार है आपका। इको मार्क कहाँ होता है? पर्यावरण अनुकूलन उत्पादों को दिया जाता है। इसका प्रतीक मिट्टी का घड़ा है। इको मार्क का प्रतीक क्या है? पर्यावरण अनुकूलन उत्पादों को दिया जाता है। अब ये भी पूछा जा, जा सकता है कि इको मार्क का प्रतीक क्या है आपका? मिट्टी का घड़ा, ठीक है, या आपका ए, लोहे का बर्तन पूछ लिया गया, लौह बर्तन, या फिर लौह अयस्क पूछ लिया गया, या फिर पूछ लिया गया कि कांच का, या कि पूछ लिया गया कोई पेड़ का नाम दे दिया गया, तो ऐसे ऑप्शन में दे देता है। इको मार्क आपका प्रतीक मिट्टी का घड़ा है, ठीक है। ग्रीन, फिर नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है। अगला है आपका ध्वनि प्रदूषण से बचने के लिए रेल पटरियों व सड़क के किनारे वृक्ष या झाड़ियाँ लगाना ग्रीन मफलर कहलाता है। क्या कहलाता है? Green muffler. ध्वनि प्रदूषण से बचने के लिए रेल पटरियां, सड़क के किनारे वृक्ष लगाना ग्रीन मफलर कहलाता है। दोस्तों जब आप ठंडी होती है तो ठंडी ज़्यादातर आपके क्या है, कान यानी ईयर से, ज़्यादातर कान में क्या है, गांव में हमेशा देखो कान जरूर टोपा लगा लेते हैं हम लोग, मफलर बांध लेते हैं, क्या करते हैं, सुरक्षा करते हैं। तो इसी प्रकार हमें ध्वनि प्रदूषण से बचने के लिए रेल या पटरियों, सड़क किनारे वृक्ष या झाड़ियाँ लगाना यानी कि ग्रीन मफलर, ठीक है, ग्रीन मफलर के नाम से जाना जाता है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए।
और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। नेक्स्ट है आपका कि सी ओ टू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन है। दोस्तों सबसे ज़्यादा आपका कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादन करने वाला देश कौन सा था? आप सभी लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा नवीनीकृत मशीनीकृत टेक्नोलॉजी है तो आपके चीन में है। तो सी ओ टू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश आपका चीन है, ठीक है। वह देश जिसे कार्बन निगेटिव घोषित किया गया है भूटान में, कार्बन निगेटिव यानी कि कार्बन की मात्रा बहुत ही कम मात्रा में, तो आपको भूटान ऐसा देश है जिसे कार्बन निगेटिव घोषित किया गया है, ठीक है। अगला देखिए, ओजोन परत में क्षय का पतन सर्वप्रथम लगाया जेम्स, कौन लगाया था? जब ओजोन परत का क्षय हो रहा है हमारा तो उसका जो पता लगाया यानी कि उसका सर्वप्रथम किसने जाना, ठीक है, पतन क्या है सर्वप्रथम लगाया, पता लगाया है, यानी क्या हो जाएगा, जेम्स फॉरमैन होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे मिस प्रिंट लिख लिया गया कि ओजोन परत में क्षय का पतन सर्वप्रथम लगाया, किसने लगाया पतन? पतन का मतलब होता है क्षय का पतन से संबंधित है, ठीक है। सर्वप्रथम किसने लगाया? James Forman. दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एनसीईआरटी बुक का सभी का निचोड़ है, ठीक है, चाहे आपके mptet हो, C T U P T हो, ठीक है, चाहे ctet हो, चाहे स्टेट हो, ऑल टेट में एग्जाम के लिए पूरा सिलेबस यहीं से पूछा जाता है, पूरा निचोड़ बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपको पीडीएफ फाइल भी उपलब्ध होगी, परेशान मत होइए। जब ये पूरे वीडियो कंप्लीट हो जाएंगे, लास्ट वीडियो में आपके ये पूरी ये जितने भी नोट्स है मेरे पास, मैं आपको पीडीएफ फाइल दे दूंगा, तो वहाँ आप देख सकते हैं और इसे अपने आसानी से नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। अभी रीड करते जाइए और लोगों को शेयर करते जाइए। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जो कि नेक्स्ट पार्ट इसका आएगा आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देख लेते हैं, ओजोन परत की मोटाई मापने की यूनिट क्या है? अब ओजोन परत है उसकी जो मोटाई मापते हैं, कितनी मोटाई है, यानी क्षरण तो हो रहा है, ओजोन परत का क्षरण हो रहा है, उसकी मोटाई मापते हैं कि कितना बचा है अभी, तो उसको डाक्सन यूनिट बोलते हैं। यानी कि एक डाक्सन यूनिट बराबर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन मिलीमीटर होता है, एम एम होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, तो ओजोन परत की मोटाई मापने की यूनिट क्या है? डॉक्सन यूनिट, ठीक है, डी यू, जिसे हम डी यू से रिप्रेजेंट करते हैं, डिनोट करते हैं, एक ही बात है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, केंद्रीय नियंत्रण प्रदूषण बोर्ड का गठन कब किया गया? तो आपके सन 1974 में किया गया था। केंद्रीय नियंत्रण प्रदूषण बोर्ड का गठन कब किया गया? 1974 में किया गया। येलो स्टोन पार्क कहाँ पर है दोस्तों? यूएसए में, यूनाइटेड स्टेडियम किंगडम, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट किंगडम सभी लोग जानते हैं यूएसए। येलो स्टोन पार्क कहाँ है? यूएसए में है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्याल। क्याल क्या है? ये आपके केरल के लगून को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? क्याल, केरल के लगून को बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देश का पहला जैवमंडल क्षेत्र कहाँ है दोस्तों? नीलगिरी में, जो कि 1986 में हुआ था। जैवमंडल क्षेत्र का घोषित हुआ नीलगिरी है, 1986 में हुआ, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं एजेंडा 21। एजेंडा 21 यह उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनिरो में अपनाया गया है। आप बहुत नाम सुने होंगे रियो डी जेनिरो, ठीक है। आप अगर EVS के कोई भी बुक एनसीईआरटी की दिखा लें या देखेंगे तो रियो डी जेनिरो का नाम बहुत पहले आपने बचपन में पढ़ा होगा तो ज़रूर सुना होगा। तो यह आपका क्या एजेंडा 21 में लिया गया था। यह उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनिरो में अपनाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? हेमिस, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? तो वो आपके जम्मू कश्मीर में। कहाँ है दोस्तों? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। अभी जो आपका है जम्मू कश्मीर में अलग-अलग हुआ है, ठीक है। जम्मू और लद्दाख दो आपके क्या बन गए हैं? केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। तो अब आपके टोटल संख्या केंद्र शासित प्रदेश कितनी हो गई? 9 हो गई है। पहले 7 थी लेकिन अब 9 हो गई है और राज्य आपका एक घट गया है, ठीक है। 28 राज्य टोटल बचे हैं अब। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रेयरी घास ये आपके उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है। पंपाज कहाँ पाया जाता है? अर्जेंटीना में पाया जाता है। वेल्ड कहाँ है? अफ्रीका में पाया जाता है। डाउन्स आपका ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और इंडियन गैंडा विजन 2020 में है। इंडिया गैंडा विजन, इंडियन गैंडा विजन की शुरुआत कब की गई थी? 2020 में की गई थी। स्वर्ग का पक्षी किसे कहते हैं? हॉर्नबिल को स्वर्ग का पक्षी कहते हैं। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अमेजन के वनों को विश्व के फेफड़ों की संज्ञा दी गई थी। किनके? अमेजन के वनों को विश्व के फेफड़ों की संज्ञा दी गई। अब क्वेश्चन आपके आ गया कि विश्व के फेफड़ों की संज्ञा दी गई थी, ठीक है, तो आपका वो अमेजन सही होगा। दोस्तों कैसा वीडियो लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। पीडीएफ फाइल ज़रूर जिन्हों जिनको जिनको चाहिए कमेंट कर दें। लास्ट वीडियो में पूरी नोट्स आपको मिल जाएगी पीडीएफ फाइल, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कर लिया होगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि ये एनसीईआरटी का पूरा निचोड़ मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी पॉइंट्स नोट करके वो आप तक पहुँचा रहा हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जिसका नेक्स्ट पार्ट आए वो आपको पहुंच जाए आसानी से, ठीक है। चलिए
तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है।